कि नमस्कार कोकवेत किरन सिंग में आप सभी का स्वागत है आज मैं बना रही हूं एक हेल्दी ग्रीन जूस इसके लिए मैंने लिया हुआ है लॉकी खीरा ग्रीन एपल और कीवी इसकी साहता से मैं ये हेल्दी जूस बनाऊंगी मैंने सारी सब्जी और फल दो कर काट लिया है अब मैं मिक्सर चूसर की साहता से इसका जूस बनाऊंगी मैंने सारी सब्जी का जूस निकाल लिया है अब मैं इसे लगा लेती हूं आज कल ब्रत का सीजन आ रहा है तो आम इस जूस को ब्रत में भी पी सकते हीं जब हम लोग ब्रत रहते हैं तो सुचते ही कि कुछ हलका लिया जाए ज्यादा हेवी ना हो और हेल्दी भी हो तो उस समय यह जूस हमारे लिए बहुत अच्छा है इसमें ए, बी, सी, तीनों विटामिक का पैठ हमें मिलता है और यह एंटी आक्सिडेंट से भरपूर है इससे हमें जीवनी शक्ति मिलती है तो यह जूस को हम बनाएं और ब्रत में और बगैर ब्रत के भी हम इसको पी सकते हीं बनानी में भी बहुत आशान है बहुत कोई टाइम नहीं लगता है आईस डाल दिया है अब इसमें हम जूस डालेंगे देखनी में भी यह कितना सुंदर है वजन कटाने में भी हमारा यह बहुत सायट है इसमें हम डाल रही ही सेंधा नमक जिससे हम इसको ब्रत में भी यूज कर सकें सेंधा नमक ऐसे भी हमारी सेहत के लिए बढ़िया होता है थोड़ी सी पुटी काली मेश चालेंगे हम इसमें और थोड़ा साम नीबू कर सेंधा इसमें मिला रही ही है यूज कर सकते हां दोड़ा झालेंगे है यूज कर सकते हैं हम इसी खीरे और पुदीने की पत्ती से घार्मिश कर देती हैं और यह हमारे हेल्दी ग्रीन जूस पीनी के लिए तैयार है आप इसको अवस्य ही ट्राई करें और पीएं इसको देखनी के लिए बहुत-बहुत धन्यवाद झाल